नमस्कार, मैं हूं hariom veer और आप देख रहे हैं bebaak hindustan। इस वक्त मैं मौजूद हूं mandsaur गांधी चौराहा congress कार्यालय पर। यहां पर congress के कुछ पदाधिकारियों का पदभार ग्रहण समारोह यहां पर आयोजित किया गया है। जो नवनियुक्त पदाधिकारी हैं यहां पर मौजूद हैं, आइए हम उनसे चर्चा करते हैं। पदभार ग्रहण करने के बाद क्या कुछ इनको जिम्मेदारी मिली है और किन जिम्मेदारियों पर ये काम करेंगे? जी,
मुझे मध्य प्रदेश किसान congress द्वारा और प्रदेश किसान congress द्वारा एक जिम्मेदारी दी गई है कि mandsaur ज़िले की किसान congress का जिम्मेदारी हम निभाएं और mandsaur ज़िले के किसानों के साथ कहीं पर भी हम उनकी अनदेखी ना होने दें, क्योंकि mandsaur ज़िले के किसान वैसे पूरे प्रदेश के अंदर सबसे जागरूक किसान है। यहाँ का किसान संघर्ष करना जाता जानता है अपने अधिकारों के लिए। आए दिन आपने देखे होंगे कि हमने बड़े बड़े आंदोलन किए हैं और किसान सरकार के सामने झुका नहीं है, पीठ दिखा करके भागा नहीं है, सीने पर गोलियां खा करके भी अपने अधिकारों को मांगा है। हम लगातार संघर्ष करेंगे। यदि उनके साथ कहीं अनदेखी होती है, कहीं अन्याय होता है, तो हम congress के बैनर तले और किसान congress के झंडे तले हम लगातार संघर्ष करेंगे। अभी mandsaur जिले के अंदर खास करके जो एक समस्या चल रही है कि लहसुन के भाव इतने डाउन हो गए हैं कि किसानों को अपनी उपज को मंडी में ले जाने का किराया तक नहीं मिल रहा है। सरकार समय रहते हुए लहसुन का निर्यात नहीं खोलती है और मध्य प्रदेश सरकार किसानों के लहसुन के भाव भावांतर योजना के अंदर नहीं डालती है, तो हम बहुत ही जल्दी ऐसा आंदोलन खड़ा करेंगे कि सरकार को मतलब ये मानने के लिए मजबूर कर देंगे कि किसानों को कम से कम दस हज़ार रुपये क्विंटल का भावांतर मिलना चाहिए।
किसानों की ये लहसुन का भाव एक, इसके अलावा और कौन कौन से मुद्दे हैं जिन पर आप अपनी आवाज़ बुलंद करेंगे और किसानों की लड़ाई को लड़ेंगे?
देखो, हमारी किसान congress का एक ही उद्देश्य है कि किसानों से जुड़े हुए कोई भी मुद्दे हों, चाहे वो बैंक कृषक सहकारी संस्थाओं के मुद्दे हों, चाहे एम पी बी के हों, चाहे राजस्व विभाग के हों, चाहे सरकार से जुड़ी योजनाओं के मुद्दे हों, चाहे किसानों की उपज से संबंधित मुद्दे हों, चाहे मंडी में जो मामले रहते हैं उनसे जुड़े मुद्दे हों, उन सब पे संघर्ष करना हमारी किसान congress की मुख्य प्राथमिकता होगी। mandsaur जिले के किसानों को ही नहीं, पूरे मध्य प्रदेश के किसानों को यदि यहाँ उनको लागत मूल्य और समर्थन मूल्य में जो फसलें सम्मिलित नहीं है उनके यदि मूल्य नहीं मिल रहे हैं तो हमारी congress पूरे प्रदेशव्यापी आंदोलन खड़े करेगी और सरकार को मानने के लिए बाध्य करेंगे कि उनको उचित मूल्य मिले।
ये थे badrilal dhakad, जो यहाँ पर कि, किसान जो पदाधिकारी यहाँ पर नियुक्त किए गए हैं और इन्होंने तमाम जिम्मेदारियाँ बताई कि इन जिम्मेदारियों के तले ये काम करेंगे। तो आप देख रहे थे bebaak hindustan। अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और अधिक से अधिक शेयर करें।